हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। मैं आपकी होस्ट डॉक्टर सीमा तिवारी एक बार फिर लेके आ गई हूँ बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो। और स्क्रीन पे देख के आप समझ ही गए हैं कि आज हम आपके लिए लेके आए हैं UP TGT भर्ती परीक्षा सॉल्व्ड पेपर 2015। जी हाँ दोस्तों, 2015 का Old Question Paper आज हमने आप सभी दोस्तों के लिए इस वीडियो में शामिल किया है। तो वीडियो को पूरा पूरा और लास्ट तक जरूर देखें और अपना स्कोर हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। इन सभी क्वेश्चंस को हमारे साथ सॉल्व करते चलें दोस्तों, ताकि आपका रिवीजन हो सके और प्रिपरेशन हो सके। So let's start with question number one. Sheldon ने व्यक्तित्व का वर्गीकरण किस दृष्टि से किया है? और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आजकल सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में बॉडी टाइप क्लासिफिकेशन से रिलेटेड एक क्वेश्चन हर एग्जाम में जरूर पूछा जाता है। तो शेल्डन ने व्यक्तित्व का वर्गीकरण किस दृष्टि से किया है? तो शारीरिक रूप से किया है। Option number two is correct here. Next, प्रत्येक विद्यार्थी के लिए वर्ग फुट के आधार पर खेल क्षेत्र का अनुमान लगाना कठिन है, ऐसा किसका मानना है? और ऐसा मानना है डॉक्टर नैश और डॉक्टर विलियम का कि प्रत्येक विद्यार्थी के लिए वर्ग फुट के आधार पर खेल क्षेत्र का अनुमान लगाना कठिन है। विद्यालय में आदर्श व्यायामशाला होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर डी, 20 मीटर लंबी, 6.5 मीटर चौड़ी तथा 3 से 6 मीटर ऊंची छत वाली आदर्श व्यायामशाला हर विद्यालय में होनी चाहिए। भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय खेल नीति की घोषणा कब की गई थी? 19 अगस्त उन्नीस सौ बानवे, यानी कि 19 अगस्त, 19 अगस्त 1992 को भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय खेल नीति की घोषणा की गई थी। Now the next question, पाचन की संपूर्ण प्रक्रिया कितनी अवस्थाओं में गुजरती है या पूरी होती है? तो पांच अवस्थाओं में। और देखिए बात की जा रही है कौन से पांच स्टेप्स की? इंजेशन, डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन, एसिमिलेशन और इजेशन। इन पांच स्टेप्स में कंप्लीट होती है डाइजेशन की प्रोसेस। व्यायाम में माइटोकॉन्ड्रिया की कौन सी प्रक्रिया बढ़ जाती है? ऑप्शन नंबर डी, ऑक्सीकरण प्रक्रिया। नेक्स्ट, किस शिक्षाविद ने शारीरिक गतिविधियों द्वारा बालक के समग्र समग्र व्यक्तित्व विकास हेतु दी जाने वाली शिक्षा को शारीरिक शिक्षा माना? और बात की जा रही है जेपी थॉमस की। जेपी थॉमस के अनुसार शारीरिक गतिविधियों द्वारा बालक के समग्र व्यक्तित्व का विकास होता है। Now let's move to next question and it is it is asking that Plato ने मानवीय विचारों को कितने भागों में बांटा है, ये आपको बताना है। Option number A is correct here, दो मानवीय दो भागों में बांटा है प्लेटो ने मानवीय विचारों को। निकट दूर सिद्धांत के अनुसार बालक में विकास की क्रिया का आरंभ किस अंग से होता है? ऑप्शन नंबर बी, सिर से होता है। नेक्स्ट, जैव यांत्रिकी विज्ञान के संबंध में कौन सा कथन गलत है? बायोमैकेनिक्स की बात की जा रही है।
Option number C is correct here. इसका ज्ञान कोच के लिए आवश्यक नहीं है, यह कथन गलत है। तो कौन से कथन सही है दोस्तों? देखिए, इससे गुरुत्व केंद्र की जानकारी मिलती है। यह मानव शरीर के बल व उनसे संबंधित नियमों व सिद्धांतों को समझाने में सहायक है। ये सभी जो हैं जैव यांत्रिकी से संबंधित कथन है। अस्तित्ववाद के संबंध में असत्य कथन को चुनना है। ऑप्शन नंबर सी, इसके अनुसार मनुष्य पूर्णतः स्वतंत्र नहीं है, यह अस्तित्ववाद के संबंध में गलत है। तो क्या सही है? देखिए, इसमें कारण पर जोर नहीं दिया जाता, इसमें मना स्थिति पर जोर दिया जाता है। नीत्शे, सार्त्र, कीरक, जैरलैंड इसके समर्थक थे। कीकर गार्ड, एक्चुअली कीकर गार्ड की बात की गई है, अस्तित्ववाद यानी एक्सटेंशियलिज्म के प्रतिपादक हैं, तो ये यहाँ पे सभी सही है। आंतरिक रस में पाया जाने वाला एंजाइम कौन सा है? ऑप्शन नंबर डी, ये सभी, means maltase, erepsin and lipase. शारीरिक शिक्षा के दार्शनिक सिद्धांत का जन्म किस देश में हुआ? ऑप्शन नंबर बी, यूनान में हुआ। निम्नलिखित में से किनका पाचन तंत्र अच्छा होता है और वे भारी भोजन को भी पचा सकते हैं? और बात की जा रही है एंडोमार्फ टाइप पर्सनालिटी की। शारीरिक शिक्षा के क्षेत्र में विधि से संबंधित कौन सा कथन असत्य है? ऑप्शन नंबर डी, यह शारीरिक क्षमता को कम करती है, यह कथन गलत है। Next question is asking, picnic या पिग्मी लोग होते हैं। ऑप्शन नंबर बी, गोल भारी शरीर के तथा हंसमुख स्वभाव वाले होते हैं पिकनिक या पिग्मी टाइप के लोग। या पिकनिक टाइप का क्लासिफिकेशन जो है यह किसके द्वारा दिया गया था बताइए दोस्तों? तो क्रेशमर के द्वारा दिया गया था। और इस टाइप के जो लोग होते हैं गोल भारी शरीर के तथा हंसमुख स्वभाव वाले होते हैं। नेक्स्ट, किल पैट्रिक द्वारा सीखने को किन तीन वर्गों में बांटा गया है? ऑप्शन नंबर ए, सहयोगी, सहवृत्ति द्वारा सीखना एवं मुख्य सीखना। इन तीन वर्गों में बांटा गया है सीखने को। शारीरिक शिक्षा के संगठनों का कार्य नहीं है। ऑप्शन नंबर ए, कार्यक्रम निर्माण करना, ये शारीरिक शिक्षा के संगठनों का कार्य नहीं है। इसके अलावा कार्मिक प्रबंधन, मनोरंजन करना एवं वित्तीय प्रबंधन शारीरिक शिक्षा के संगठनों का कार्य है। शारीरिक शिक्षा के क्षेत्र में विधि को प्रभावित करने वाले तत्व नहीं है, तो कौन से नहीं है? देखिए ऑप्शन नंबर सी, सत्ता एवं आयु, ये विधि को प्रभावित नहीं करते, शारीरिक शिक्षा के क्षेत्र में विधि को प्रभावित नहीं करते। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सीखने के नियम से संबंधित नहीं है? Option number D, James Mill, ये इन्होंने सीखने से संबंधित नियम नहीं दिए थे। इसके अलावा थॉर्नडाइक, पावलाव एवं कोहलर के द्वारा सीखने के नियम दिए गए थे। शारीरिक शिक्षा के क्षेत्र में नेतृत्वकर्ता का प्रमुख कर्तव्य क्या होता है? ऑप्शन नंबर डी, शिक्षण कार्य का निरीक्षण करना।
All India Council of Sports में कितने सदस्य हैं? Option number A 25। Netaji Subhash राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ स्थित है? तो पटियाला में स्थित है। इसकी स्थापना 7 मई 1961 को की गई थी। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रयोजनवाद हमें अर्थ, सत्य तथा ज्ञान का सिद्धांत देता है, यह कथन किसका है? Option number C James James B Pratt के अनुसार यह कथन दिया गया है। नेक्स्ट, वैसे तो प्रयोजनवाद के जो प्रतिपादक हैं वो विलियम जेम्स एवं जॉन डीबी जी को जाना जाता है दोस्तों, तो इस क्वेश्चन को आप एक बार चेक कर लीजिएगा। मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। वर्ष 1960 में भारत की ओर से रोम ओलंपिक में प्रेक्षक के रूप में किन दो व्यक्तियों को भेजा गया था? Option number B M K Kaul और एम एम कपूर को 1960 में भारत की ओर से रोम ओलंपिक में प्रेक्षक के रूप में भेजा गया था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज है दोस्तों, वीडियो को पूरा पूरा और लास्ट तक जरूर देखिए और इन सभी क्वेश्चंस को हमारे साथ सॉल्व करते चलिए। Let's let's move to next question. Lakshmibai राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय को किस वर्ष युवा मामले एवं खेल मंत्रालय भारत सरकार के प्रशासनिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत लिया गया? ऑप्शन नंबर बी 2000 में। चार्ल्स ए बुचर ने खेल के उपकरण को परिभाषित करते हुए इसके निम्नलिखित उदाहरणों का उल्लेख किया है। ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों, यानी समानांतर सलाखें means horizontal bar, hurdles, audiometer, horizontal bar, running treadmills, ergometer एवं गोल पोस्ट, इन सभी उपकरणों के बारे में बताया है चार्ल्स ए बुचर ने। फुटबॉल के खेल के लिए मैदान के आकार का निर्धारण किसके द्वारा किया गया है? ऑप्शन नंबर ए अंतरराष्ट्रीय फुटबॉल संघ द्वारा। फुटबॉल के गोल क्षेत्र का आकार कितना होता है? Option number C 20 into six गज यानी 6 इंटू ट्वेंटी गज। कोशिका के केंद्रक की खोज किसने की थी? तो रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। खेलों में लगने वाली चोटों में फ्रैक्चर का प्रतिशत कितना होता है? लगभग 56%। नेक्स्ट, हमारे शरीर की जीव विज्ञानी यांत्रिक रचना तथा गति से संबंधित विज्ञान कौन सी है? Option number D kinesiology. Okay, शरीर की जीव विज्ञानी यांत्रिक रचना तथा गति से संबंधित विज्ञान जो है वो क्या है? किंसियोलॉजी की बात यहाँ पे की जा रही है। नेक्स्ट, कांदीवली प्रशिक्षण संस्थान किस शहर में स्थित है? ऑप्शन नंबर वन मुंबई में, जिसकी स्थापना 1938 में की गई थी। पेशी तंतुओं के पंख रूप के कितने प्रकार हैं? ऑप्शन नंबर सी दो। संरचना की दृष्टि से शरीर का बांटा गया धरातल नहीं है। Option number A bone.
हॉरिजॉन्टल, सेजिटल एवं फ्रंटल, ये तीन प्लेन होते हैं, आपको पता है, जो कि संरचना की दृष्टि से शरीर को बांटने के लिए होते हैं, लेकिन बोन नहीं है। एरोबिक व्यायाम हेतु किसकी आवश्यकता होती है? तो ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। और एनारोबिक मतलब जिसमें ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है। Now the next question that tetanus से बचाव हेतु ली जाने वाली औषधि कौन सी है? तो ये सभी एरिथ्रोमाइसिन, मेट्रोनिडाजोल एवं पेनिसिलिन। नेक्स्ट, बीसीजी के टीके से बच्चों को बचाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए, क्षय रोग यानी टीबी रोग से बच्चों को बचाने के लिए बीसीजी का टीका लगाया जाता है। मनोरंजन की मनसा पूर्णता की पुनर्प्राप्ति है, यह कथन किसका है? Option number B Richard Kollers का यह कथन है। एक ग्राम वसा से प्राप्त होती है तो कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है? 9.1 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। तपेदिक जीवाणु की खोज कब की गई थी? ऑप्शन नंबर ए 1882 में की गई थी। शारीरिक शिक्षा एवं मनोरंजन की राष्ट्रीय योजना में किस वर्ष मनोरंजन के उद्देश्य के अंतर्गत शारीरिक शिक्षा एवं मनोरंजन को शामिल किया गया? ऑप्शन नंबर ए 1956 में। मलेरिया का लक्षण निम्न में से कौन सा नहीं है? खांसी होना मलेरिया का लक्षण नहीं है। इसके अलावा उल्टी होना, ठंड लगना एवं बुखार होना मलेरिया के लक्षण में शामिल होता है। मुख में कितनी जोड़ी लार ग्रंथियां होती हैं? तो तीन जोड़ी या छह लार ग्रंथियां पाई जाती हैं मुंह में। नेक्स्ट, रेबीज का अन्य नाम क्या है? तो इसे हाइड्रोफोबिया के रूप में जाना जाता है। यह एक वायरस से होने वाला डिसीज है। व्यायाम का अभ्यास करने के कारण रक्त में कौन सा अम्ल देर से बनता है? तो लैक्टिक एसिड। नेक्स्ट, खो खो के प्रत्येक खाने का आकार यानी सिटिंग ब्लॉक के आकार की बात की जा रही है, कितना होता है? Option number B thirty into thirty centimetre यहाँ पे दिया हुआ है, लेकिन जो सिटिंग बॉक्स होते हैं तो उनका जो मेजरमेंट होता है वो होता है thirty five into thirty centimetre. Now the next question is asking, Major Dhyanchand का जन्म किस वर्ष में हुआ था? ऑप्शन नंबर ए 1905 में मेजर ध्यानचंद का जन्म हुआ था 29 अगस्त को, और इसीलिए 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। केवल एक ही विद्यालय के प्रतिनिधियों के बीच आयोजित खेल प्रतियोगिता को क्या कहते हैं? तो इसे इंट्राम्यूरल टूर्नामेंट के रूप में जाना जाता है। जांघ में बाहर की ओर अवस्थित रहती है। ऑप्शन नंबर बीस करेक्ट here, बृहद पार्श्व पेशी जांघ में बाहर की ओर, तो जो हमारे थाई में बाहर की ओर पाई जाती हैं वो क्वाड्रिसेप्स मसल्स होती हैं दोस्तों। खोपड़ी की एपिडर्मिस तथा मांसपेशी के बीच चोट आदि से रक्त भर जाने को क्या कहते हैं? तो इसे इसे हेमाटोमा के रूप में जाना जाता है। खोपड़ी की, देखिए यहाँ पे बात की जा रही है खोपड़ी की एपिडर्मिस तथा मांसपेशी के बीच चोट आदि से रक्त भर जाने को हेमाटोमा कहते हैं। कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट का हिस्सा कौन सा है? तो देखिए नॉक आउट कम नॉक आउट एक प्रकार का, league cum league, knock out cum league, ये सभी उपरोक्त सभी यहाँ पे कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट के प्रकार हैं। Option number D is correct here. शारीरिक शिक्षा से संबंधित परिवर्तनीय उपकरणों के अंतर्गत क्या क्या शामिल किया जाता है? तो शटल कॉक, गेंद, रैकेट, बल्ला, नेट, ये सब उपकरणों में शामिल किए जाते हैं। ओके, और देखिए नेक्स्ट, स्ट्रगल किस खेल से संबंधित है? तो स्ट्रगल टर्मिनोलॉजी का संबंध किससे है? ऑप्शन नंबर सी कबड्डी से इसका संबंध है। वॉलीबॉल खेल के जनक कौन है? तो विलियम जी मॉर्गन ने 1895 में वॉलीबॉल की खोज की थी। कीमोथेरेपी नामक उपचार पद्धति किस रोग से संबंधित है? तो कैंसर से इसका संबंध है। उस आहार को क्या कहते हैं जिसमें सभी पौष्टिक तत्व व्यक्ति की प्रतिदिन की आवश्यकता के अनुसार विद्यमान रहते हैं और इसे संतुलित आहार के रूप में जाना जाता है। एक सामान्य वयस्क पुरुष के हृदय आउटपुट यानी कार्डियक आउटपुट का मान कितना होता है या उसकी रेंज कितनी होती है? ऑप्शन नंबर बी लगभग छः लीटर के बराबर या 5.5 टू 6 लीटर। थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? तो बैडमिंटन से इसका संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन is asking, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार किस वर्ष शुरू किया गया था? ऑप्शन नंबर ए 2009 से राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार की शुरुआत की गई थी। मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी किस वर्ष प्रारंभ की गई? 1956-57 में। बीसीसीआई की स्थापना कब हुई? तो 1920 is correct answer. Next, Bharat की ओर से प्रथम महिला ओलंपिक पदक विजेता कौन थी? Option number C Karnam Malleswari, 2000 Sydney Olympic. खिलाड़ियों को संतुलित आहार देने की सिफारिश किस कमेटी ने की थी? Option number D ad hoc inquiry committee ने की थी। अतिशेष ऊर्जा का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? Option number B Herbert Spencer, von Seeler एवं हर्बर्ट स्पेंसर के द्वारा अतिशेष ऊर्जा का सिद्धांत दिया गया था। निरंतर प्रशिक्षण विधि की खोज यानी कि कंटिन्यूअस प्रशिक्षण विधि की खोज किसने की थी दोस्तों? तो कंटिन्यूअस यानी अर्नेस्ट वेन ऑकेन की बात यहाँ पे की जा रही है। अर्नेस्ट अर्नेस्ट वेन ऑकेन ने निरंतर प्रशिक्षण विधि की खोज की थी। राजकुमारी चैलेंज कप का संबंध किस खेल से है? राजकुमारी चैलेंज कप का संबंध चैलेंज राजकुमारी चैलेंज कप का संबंध पोलो से है। दोस्तों इसे भी आप चेक कर लीजिएगा क्योंकि राजकुमारी जो है वो टेनिस खेल की खिलाड़ी थी, लेकिन आंसर की के अकॉर्डिंग यहाँ पे पोलो आंसर दिया हुआ है। तो इस क्वेश्चन को आपको चेक करके आंसर हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। राजकुमारी चैलेंज कप का संबंध किस खेल से है? वर्ष 1978 में एशियाई खेलों का आयोजन कहाँ हुआ था?
तो option number B is correct here, Bangkok में हुआ था। फ्री थ्रो रेखा का संबंध बास्केटबॉल से है। देखिए लियोनल मेसी का संबंध किस, यहाँ पे कौन सा जोड़ा जो है वो सुमेलित नहीं है ये बताना है। तो रोनाल्डो का संबंध फ्रांस से है, ये गलत है। इसके अलावा लियोनेल मेसी अर्जेंटीना से, when Wayne Rooney England से एवं क्रिस्टियानो रोनाल्डो का संबंध स्पेन से है, ये सही है। यहाँ पे फुटबॉल को ओलंपिक खेलों में कब शामिल किया गया? तो वर्ष 1908 में शामिल किया गया था फुटबॉल को ओलंपिक गेम्स में। मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अंतरराष्ट्रीय बैडमिंटन फेडरेशन की स्थापना कब की गई थी? ऑप्शन नंबर सी 1935 में। ओके, अंतरराष्ट्रीय बैडमिंटन फेडरेशन की स्थापना। दोस्तों ये आंसर भी यहाँ पे गलत है क्योंकि 1935 नहीं 1934 में स्थापना की गई थी, ऑप्शन ही गलत दिए हुए हैं। अंतरराष्ट्रीय बैडमिंटन फेडरेशन संघ की स्थापना 1934 में की गई थी। Next question, international football association FIFA का मुख्यालय कहाँ है? तो फ्रांस पेरिस में इसका मुख्यालय है। Okay, option number A is correct here. 1904 में इसकी स्थापना की गई थी, 21 मई 1904 को फीफा की स्थापना की गई थी। Okay, international football association. Okay, next, penalty corner का संबंध किस खेल से है? तो हॉकी से इसका संबंध है। उर्सुलीन महिला स्वास्थ्य व शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय किस राज्य में है? ऑप्शन नंबर बी झारखंड में है। संदीप सिंह का संबंध किस खेल से है? हॉकी से है। राष्ट्रीय युवा नीति 2003 के अनुसार युवाओं की आयु निर्धारित की गई है तो 13 से 35 वर्ष निर्धारित की गई है। 35वें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहाँ किया गया था? तो केरल में किया गया था। 35वां संस्करण की बात की जा रही है। वर्ष 2014 के राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कहाँ हुआ? ग्लासगो में हुआ। प्यूपिल प्लेस पैशन यह राष्ट्रमंडल खेलों के किस संस्करण का थीम था? तो 20वें संस्करण का थीम था। ऑप्शन नंबर 20 करेक्ट ही है। राशिद अनवर का संबंध किससे है? तो कुश्ती से इनका संबंध है। जे ई पार्क ने स्वास्थ्य शिक्षा के कितने उद्देश्य बताए हैं? ऑप्शन नंबर सी 3 उद्देश्य बताए हैं। थायमिन किसे कहा जाता है? तो विटामिन बी वन को थायमिन के रूप में जाना जाता है। बॉब ब्रायन और माइक ब्रायन का संबंध किस खेल से है? तो लॉन टेनिस से इनका संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खेल मनोविज्ञान का पिता किसे कहा, किसे जाना जाता है? खेल मनोविज्ञान कॉलमैन ग्रिफिथ को खेल मनोविज्ञान के पिता के रूप में जाना जाता है। और अगर पूछा जाए कि मनोविज्ञान के पिता के रूप में किसे जाना जाता है तो विलियम वुंट को मनोविज्ञान के पिता के रूप में जाना जाता है। डॉज का संबंध किस खेल से है? डॉज की बात यहाँ पे की जा रही है, हॉकी से इसका संबंध है। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सुमेलित है? Option number D double fault का संबंध टेनिस से है, ये जोड़ा यहाँ पे सही सुमेलित है।
वॉलीबॉल के खेल के मैदान की माप कितनी होती है? तो 18 इंटू नाइन मीटर। ए पलानीस्वामी का संबंध किस खेल से है? ऑप्शन नंबर डी वॉलीबॉल से इनका संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस खेल को स्कॉटलैंड में शंटी कहते हैं? और सही आंसर आप सभी ने गैस ही कर लिया है। किस खेल को स्कॉटलैंड में शंटी कहते हैं? अकॉर्डिंग टू मी इसका आंसर कबड्डी होगा दोस्तों। कबड्डी को स्कॉटलैंड में शंटी के रूप में जाना जाता है, लेकिन यहाँ पे कबड्डी ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, तो इस क्वेश्चन को भी आपको चेक करना है और इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है कि किस खेल को स्कॉटलैंड में शंटी कहते हैं। दोस्तों आप दिए गए होमवर्क क्वेश्चन को एक बार चेक जरूर किया कीजिए और आंसर कमेंट बॉक्स में लिख के हमें ज़रूर बताएं। भारतीय महिलाओं ने किस वर्ष ओलंपिक में पहली बार भाग लिया था? ऑप्शन नंबर सी 1980 मास्को में भारतीय महिलाओं ने पहली बार ओलंपिक में भारतीय महिलाओं ने ओलंपिक में पहली बार भाग लिया था। मांसपेशियां शरीर के वजन का कितना प्रतिशत होती हैं? ऑप्शन नंबर सी 40 प्रतिशत। माइकल फेल्प्स का संबंध किस देश से है? ऑप्शन नंबर ए संयुक्त राज्य अमेरिका से है। कम एंड प्ले योजना की शुरुआत किसने की थी? तो भारतीय खेल प्राधिकरण ने की थी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? ऑप्शन नंबर सी स्टेपर विधि, कॉम्बिनेशन प्रतियोगिता, ये युग्म सही नहीं है। इसके अलावा देखिए राउंड रॉबिन प्रतियोगिता, टेबुलर मेथड, चैलेंज प्रतियोगिता, कॉब वेब मेथड और नॉकआउट प्रतियोगिता में बाई दी जाती है, ये सब यहाँ पे सही है, लेकिन ऑप्शन नंबर सी गलत है। वर्ष 2016 रियो दी जेनेरो ओलंपिक खेलों का आयोजन कहाँ हुआ था? तो Rio de Janeiro Brazil, Brazil में इसका आयोजन किया गया था। Now the next question is asking, थोड़े से क्वेश्चंस और बाकी हैं दोस्तों, पूरे 125 क्वेश्चन हम आपके लिए सीरीज में लेके आए हैं, तो वीडियो को पूरा पूरा लास्ट तक जरूर देखें। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है टेनिस की गेंद का भार कितना होता है? और option number option number one is correct here, 56 to 59.4 gram होता है टेनिस की गेंद का भार। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार विजेता निम्न में से कौन है? Option number C Leander Paes. Rajiv Gandhi Khel Ratna पुरस्कार विजेता कौन है? तो देखिए लिएंडर पेस और साथ ही साथ विराट कोहली जी को भी ये पुरस्कार दिया जा चुका है 2018 में, तो ये दोनों ही राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार विजेता हैं। सोमदेव वर्मन का संबंध किस खेल से है? Option number B lawn tennis से इनका संबंध है। हॉकी बॉल का वजन कितना होता है? Option number D 156 to 163 gram. Vikas Gowda किस खेल के खिलाड़ी हैं? Option number A discus throw से इनका संबंध है। हॉकी का पहला विश्व कप कब और कहां आयोजित किया गया? ऑप्शन नंबर डी 1971 बार्सिलोना। वर्ष 2014 में विंटर ओलंपिक खेलों का आयोजन किस देश में किया गया था? रूस में किया गया था।
बैडमिंटन के खेल में जाल की लंबाई और ऊंचाई क्रमशः कितनी होती है? Option number C 6.99 metre और 1.59 मीटर लंबाई और चौड़ाई। उबेर कप का संबंध किससे है? तो बैडमिंटन से है। प्रथम एशियाई खेलों का आयोजन उन्नीस सौ इक्यावन में नई दिल्ली में किया गया था। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन कहाँ पर हुआ? Option number C is correct here, Goa में हुआ। रग्बी किस देश का राष्ट्रीय खेल है? Option number D New Zealand. Rugby New Zealand का राष्ट्रीय खेल है। स्ट्रैडल का संबंध किस खेल से है? Option number A is correct here, ऊंची कूद से स्ट्रैडल का। Let's move to next question. अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक एकेडमी का मुख्यालय कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर बी एथेंस में है। सोलहवें यानी कि सिक्सटीन्थ एशियन खेलों का आयोजन कहाँ हुआ? ग्वांगझाऊ चाइना में हुआ। वर्तमान में फुटबॉल विश्व कप विजेता देश कौन है? तो ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है कि 2022 का जो विनर है वो कौन है, बताइएगा आप कमेंट बॉक्स में लिख के। बास्टिन स्विंगस्टिगर का संबंध किस देश से है? तो जर्मनी से इनका संबंध है। प्रथम राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन हैमिल्टन कनाडा में किया गया था, 1930 में किया गया था। भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष कौन है? तो नरेंद्र नरेंद्र ध्रुव बत्रा जो है वो है। भारतीय ओलंपिक संघ के आईओए के जो अध्यक्ष हैं वो कौन है? नेक्स्ट तो नरेंद्र ध्रुव बत्रा जी ही हैं। निम्नलिखित में से आ, सुमेलित है, सही सुमेलित कौन सा है? देखिए ऑप्शन नंबर ए रिंग का संबंध जो है वो बास्केटबॉल से है, ये यहाँ पे सही सुमेलित है। Okay, next question is asking that विश्व वॉलीबॉल संघ की स्थापना कब की गई थी? ऑप्शन नंबर सी 1947 में। एम एम जोसेफ ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो वॉलीबॉल से इसका संबंध है M M Joseph trophy. Grand slam किस खेल से संबंधित है? तो लॉन टेनिस से इसका संबंध है। विंबलडन 2015 पुरुष वर्ग प्रतियोगिता के विजेता कौन है? Option number A Novak जोकोविच। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2016 की महिला वर्ग की विजेता कौन थी? तो एंजेलिका केरबर। अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2016 का विजेता कौन था? Option number A West Indies. Sunil Chhetri किस खेल से संबंधित है? तो फुटबॉल से इनका संबंध है, सभी को पता है। डेविस कप किस खेल से संबंध है? तो और डेविस कप का संबंध जो है वो लॉन टेनिस से है दोस्तों, सॉरी टेबल टेनिस से है। डेविस का sorry so sorry Davis cup का संबंध टेनिस से है। तो ये रही यहाँ पे 125 क्वेश्चंस की सीरीज। आपने कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा। इसी तरह के महत्वपूर्ण वीडियो लेके हम आपके लिए आते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye.